हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका मेरे चैनल अन्नपूर्णा रसोई में। आज मैं बनाने जा रही हूँ ककड़ी की सब्जी, जिसके लिए मैंने आधा किलो ककड़ी ली, जिसे मैंने अच्छे से धोकर साफ कर लिया है। अब हम ये आगे की नुक्कड़ हटा देंगे और ककड़ी को चख लेंगे। तो पास में मेरे हस्बैंड खड़े हैं, उनको मैं दे रही हूँ चखने के लिए। तो देखिए इस तरह से हम सारी ककड़ी जो है वो चख लेंगे, क्योंकि ये कड़वी आती है फ्रेंड। अगर एक भी ककड़ी आपकी कड़वी हुई तो सारी सब्जी जो है वो ख़राब हो जाएगी। तो ये दो जो ककड़ी है ये हमने पहले ही चख ली थी, ये जो है कड़वी बिल्कुल भी नहीं है। ककड़ी के पीसेस आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। ये सब्जी खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। जब कोई सब्जी समझ में ना आए तो आप ककड़ी की सब्जी एक बार ज़रूर बनाकर देखें, आपको काफ़ी पसंद आएगी। तो फ्रेंड अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। पास में घंटी का बटन है उसे ज़रूर दबा दीजिएगा। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अब गैस पर मैंने एक कढ़ाई रखी है, उसके अंदर डाल देंगे सरसों का तेल। तो एक बड़ा चम्मच हमने सरसों का तेल लिया है। तेल को हमें धुआं उठने तक गर्म कर लेना है। आप इस सब्जी को रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं। जब तेल गर्म हो जाएगा, एक चम्मच ज़ीरा और दो पिंच के करीब हम हींग डाल देंगे और इसमें अब हम डाल देंगे दो चम्मच अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट। आप लहसुन, अदरक, हरी मिर्ची को काट कर भी डाल सकते हैं। गैस का फ्लेम लो रखेंगे। लो फ्लेम पर लहसुन, अदरक और हरी मिर्ची के पेस्ट को अच्छे से हम भून लेंगे। और अब हम इसके अंदर हरा प्याज डाल देंगे। ये पूरी तरह ऑप्शनल है। हरे प्याज से सब्जी का लुक भी अच्छा आता है और सब्जी खाने में भी टेस्टी लगती है। यहाँ पे आप लाल प्याज का भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास हरा प्याज नहीं है तो। प्याज को हम हल्का सा भून लेंगे, फिर हम ककड़ी डाल देंगे। और ककड़ी डालने के बाद हमें एक मिनट तक इसे तेल के अंदर अच्छे से भूनना है। इससे क्या होगा, हमारी सब्जी का टेस्ट जो है बहुत अच्छा आएगा। एक मिनट बाद हम इसके अंदर कुछ मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले डाल देंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा रख सकते हैं। और धनिया पाउडर डाल देंगे एक चम्मच, लाल मिर्ची का पाउडर एक चम्मच। तीखा भी आप अपने हिसाब से ही रखें, कई लोग कम खाते हैं, कई लोग ज़्यादा खाते हैं। और बस हमें इतने ही मसाले डालने हैं, कोई गरम मसाला नहीं डालना है, कोई कुछ भी नहीं डालना है। घर में जो सिंपल मसाले हैं हमारे, उसी से हम आज सब्जी बनाएंगे और बहुत ही टेस्टी बनती है। ये हमारी सब्जी बहुत ही टेस्टी बनी थी, आप ज़रूर ट्राई करें। तो फ्रेंड एक टमाटर लिया है जिसे मैंने बड़े टुकड़ों में काट लिया है और इसे भी हम मिक्स कर देंगे।
अगर आपको सूखी सब्जी बनानी है तो इसके अंदर बिल्कुल भी पानी का यूज़ ना करें और सब्जी को एकदम लो फ्लेम पे पकाएं। अगर आप थोड़ी रसेदार सब्जी बनाना चाहते हैं तो एक कप पानी इसके अंदर डाल दें। तो मैं लिपटमी सी सब्जी बनाऊंगी, ना तो ज़्यादा पतली और ना ही ज़्यादा सूखी। तो देखिए, और अब हम इसे ढककर कम से कम पाँच मिनट तक लो फ्लेम पे पकाएंगे। फ्रेंड्स, आप मेरा वीडियो कहाँ से देख रहे हैं ये कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। अगर आप मेरी रेसिपी ट्राई करते हैं वो आपकी कैसी बनी तो इसका भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप कमेंट करते हैं तो हमें भी बहुत अच्छा लगता है कि हमारी रेसिपी आपको पसंद आ रही है। तो देखिए, पाँच मिनट बाद हम सब्जी को उलट पलट कर देंगे। अगर आप इसमें पानी कम रखना चाहते हैं तो अब आप इसे ऐसे ही पकाएं कम से कम दो मिनट तक। मैं भी इसे ऐसे ही पकाऊंगी दो मिनट तक, क्योंकि मुझे सब्जी में पानी ज़्यादा लग रहा है। यहाँ पे आप हरा धनिया भी डाल सकते हैं। तो देखिए, सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। पानी पहले से काफ़ी सूख गया है। गैस को हम बंद कर देंगे और इस सब्जी को हम सर्व कर लेंगे। तो फ्रेंड, अगर आपके पास हरा धनिया हो तो ज़रूर डालें। इस सब्जी को पूड़ी, चपाती, राइस किसी के साथ खाएं, सफ़र में ले जाएं, चाहे टिफिन में दें। तो फ्रेंड, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल अन्नपूर्णा रसोई को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।